Chief justice N.V.Raman अक्सर अपने बेबाक बयानों के चलते सुर्खियों में रहते हैं, क्योंकि वो किसी भी मुद्दे पर खुलकर अपनी बात रखते हैं। अब अपनी इसी अंदाज के साथ उन्होंने कुछ ऐसा कह दिया जिसने सभी को सोचने पर मजबूर कर दिया है। तो ऐसा क्या बोल गए Chief Justice N.V.Raman जिसने सभी को कर दिया है हैरान, देखते हैं ये रिपोर्ट। आगामी 26 अगस्त को मुख्य न्यायाधीश N.V.Raman का कार्यकाल पूरा होने जा रहा है, जिसके बाद देश के अगले मुख्य न्यायाधीश जस्टिस उदय उमेश ललित होंगे, जिनके नाम की सिफारिश पिछले दिनों ही Chief Justice रमन की तरफ से की गई है। क्योंकि प्रोटोकॉल के मुताबिक Chief Justice को ही कार्यकाल खत्म होने से पहले नए Chief Justice के नाम की सिफारिश केंद्र सरकार को पत्र लिखकर करनी होती है। यानी सारी प्रक्रिया पूरी हो चुकी है और अब धीरे-धीरे Chief Justice रमन का कार्यकाल पूरा होने की तारीख नजदीक आ रही है। अब इस बीच Chief Justice N.V.Raman ने एक ऐसा बयान दिया है जिसने सभी को हैरान कर दिया है। दरअसल जस्टिस रमन ने कहा कि कई मुद्दे हैं जिन्हें वे उठाना चाहते हैं, लेकिन वो नहीं चाहते कि पद छोड़ने से पहले बोले। अपने विदाई भाषण में जरूर बोलूंगा। अब Chief Justice के इस बयान ने खलबली मचा दी है और उनके इस बयान ने इस बात के संकेत दे दिए हैं कि न्यायपालिका पर दबाव डाला जा रहा है। दरअसल सुनवाई के लिए सूचीबद्ध एक मामले को रजिस्ट्री की तरफ से हटा देने से मुख्य न्यायाधीश आहत हो गए, जिसको लेकर उन्होंने कहा कि वे इस मुद्दे पर 26 तारीख को अपने विदाई भाषण में बोलेंगे। अब सिर्फ यही मुद्दा है या कुछ और भी मुद्दे हैं जिनको लेकर Chief Justice N.V.Raman खुलासा करने वाले हैं, ये तो उनके विदाई भाषण के दौरान ही साफ हो पाएगा। लेकिन उनके बयान से संकेत मिले हैं कि कुछ ठीक नहीं चल रहा है। आपको बता दें, पिछले दिनों मीडिया को लेकर उनके बयानों ने हलचल मचा दी थी, जब उन्होंने मीडिया की कार्यप्रणाली पर सवाल खड़े करते हुए कहा था कि मीडिया कंगारू कोर्ट चला रही है। ऐसे में अब देखना होगा कि 26 अगस्त को CJI रमन क्या खुलासा करते हैं। dblive ki report.